कि हेलो फ्रेंट्स कुद मॉर्णिंग तो आज 24 जन्वरी और 24 जन्वरी के सारे टॉप करेंट इस के साथ हम लोग डिवीजन करेंगे और जैसा कि आप सब को पता है साथ बजे डेली मॉर्निंग में करेंट आते हैं तो जरूर देखिए वंडे एक्जाम पॉइंट को सब्सक होता है क्योंकि लगबग 20 ग्रूप्स हैं सब में अगर मैं भेजूंगा तो काफी टाइम भी जाएगा और मेंबर भी उसमें लिमिटेड होते हैं स्वादेशी स्मार्ट एंटी एयर फिल्ड वेपन का नाम क्या है वाट इद नेम ऑफ इंडिजिनस स्मार्ट एंटी मतलब कि हमारे मेड इंडिया प्रोड़क्ट में से एक है अब इसको अगर आप ध्यान से देखेंगे तो इसका नाम भी है स्मार्ट एंटी एयर फिल्ड वेपन अब इस तरीके के वेपन को कहां से परिक्षन किया जाता है तो यह उडिसा से किया जाता है क्योंकि उडिसा क अब उसको क्या कहते हैं अ आपको वह याद होगा तो आज हम लोग जो रिविजन की पॉइंट ऑफ चीजे को रखा है मैंने बहुत ही इंपॉर्टेंट है किस देश ने अमेरिका की पूर्व बिदेश मंतरी माइक पॉंप्योस समेथ 28 सदिकारियों पर प्रतिबंध लगाने का फैसला किया है तो यह है चीन ठीक है यह माइक पॉंप्योस हैद बहुत सारे जो उनके प्रतिनीजी थे उन पर प्रतिबंध लगाया है उन पर बैंड किया है चीन में एंट्री के लेकर लेकिन आपको यह ध्यान रखना है कि कुछ दिन पहले अमेरिका ने भी चीन पे उनके कुछ आप्स के साथ प्रतिबंध लगाया था और अमेरिका जो है अभी ओपन एसकाई ट्रीटी से सबसे पहले इसने अपना हाथ कीचा था फिर रूस भी अभी हाल में ओपन एसकाई ट्रीट नाम का एक और नाम है रेन मेबी यह एक अलग नाम है युवान का ठीक है चीन के प्रेसिडेंट है सी जिन पिंग यहां के राष्टपती है चलिए चीन में दो बैंकों का हेड़कौर्टर है याद कर लिए एंडीबी नेशनल डेवलप्मेंट बैंक एंडीवी का की ब्रिक्स बैंक के नाम से जानते हैं ब्रिक्स बैंक मतलब ब्राजील ररसिया अंडिया चाइंड की यह उतकर फिर के थे माज जो गुवाम्पोजीट उसको और अग्रसिया इंफ्री वेस्मेंट ही इसका है इनकर दृत donor का है यह यह जो क्युवार्ट है अध्याधन cloth जाएधानी ये भी बीजिंग में ही है अब आगे बढ़ते हैं किस दिगर्द गेंदवाज में फ्रेंचाइज क्रिकेट से सन्यास लेने का फैसला किया विच ग्रेट बॉलर डिसाइड़ टू गेट रिटायर फ्रॉम फ्रेंचाइज क्रिकेट तो यह हैं लसित मलिंगा लसि लब मतलब बाल जो होते हैं बालक जो होते हैं शोटे बर्चे जो होते हैं उनके लिए एक तरीके से सारी आ परिपून एक को हिमाचल प्रदेश दीख रहा है हर्याना इसके बगल में यहीं पर है उत्तरा खंड है यह दर असल पुराना मैप है इसको आप ध्यान रख लेगा तो उत्तर प्रदेश का उपरा ही लाका यह इसकी अस्थापना हुई थी कि 9 November संदोहजार में इसलिए ये पुराना वाला मैप है नौ November संदोहजार में इसकी अस्थापना होती है उत्तर प्रदेश से यह अलग होता है कि राजधानी है देहरादुड और ग्रिस्म कालेंडर जहनी है गयर सैंड दो चीज़ें आपको देहान रखना है गयर सैंड नेक्स्ट है मुख्य मंतरी है यहां के त्रिवेंद्र सिंग रावत और गॉर्णर है बेवी रानी मौड्या मुख्य ने अधिस है रागवेंद्र सिंग चौहान और दो पडोसी र लाइन से याद रखने से रिविजन करने से फायदा यह होता है कि जब भी एक्जायम होगा वो तुरत दिमाग में क्लिक करता है तो वीडियो को लाइक भी कर दिए और जितने भी लोग अभी लाइब देख रहे हैं वो जो भी मैं पूछू उसको कमेंट भी कर सकते हैं तो रखने से पक्रशच्च्च में यह सबसे पहला भारत का निश्टल पार्क बनता हैं गंगोत्री नेश्टल पार्क यह फूलों की घाटी दо वाइली अफ़ व्लावर्स निस्टल पार्क राजाजी निनर्शनल पार्क गुविंद पसू विहार भी हैं यहां पे क्या नाम नंदा देवी परवत का है उत्तरा खंड में है चिपको अंदोलन आपने नाम सुना होगा जिसमें लोग पेंड से चिपक के उसे कालने से रोकते थे तो यह भी आंदोलन चलाए गया था उत्तरा खंड में तेक्षा और आगे दिखते हैं के अंदर सरकार में जमू कास्मीर के किस नदी में 850 मेगावाट के पाउर प्रोजेक्ट को लॉंच किया है Central Government permitted on which river in जमू कास्मीर 850 मेगावाट पाउर प्रोजेक्ट तो यह है चेनाब अब दिखे चेनाब नदी तो है बटिए चेनाब नदी किस की सायक नदी है तो यह है सिंधु नदी की सिंधु नदी की सहायक नदी है चेनाव और चेनाव जो है दो धाराओं से मिलकर बनता है चंद्र और भागा मैंने मैप नदियों का यहां रखा है आपको एक सहुलियत हो जाएगी आप याद कर पाएंगे और यहां है आपके सामने चेनाव रावी शतलज चेनाव यह देखन नदियों के बारे में पढ़ेंगे और सिंधु नदी से सुरुवात करते हैं अगर नदियों के बारे में सेपरिट वीडियो आपको मैप के साथ पढ़नी हो तो जोग्रफी के प्लेइस में जाएए 30-40 वीडियो है जिसमें से 30 तो प्रैक्टिस से ठोंगे और उसके अलाव है वगलेसियर से निकलती है जो कि कहा है तिबत के कायलास परवत के पास है मतलब मानके चलो कि आप कैलास माउंटें से सिंधु नदि निकलती है ठीक है उसके बाद यह आप नोट दिख रहे हो यह दरसल सिंधु नदी की ही है तो लदाख इधर और जासकर नीचे है इनके बेंच से होकर गुजरते हुए गिलगित जम्मु का समीर में एंटर करती है फिर यह दरदिस्तान के पास पाकिस्तान में भी चली जाती है इसके कई सारे ट्रिब्यूटरी है यह स दिख अब्लब्या के बारे में मैंने बताया जहलum जो है यह निकलती है वेरीनाव से का से निकलती है वेरीनाग कि तीक राकस लेक से, चिक है, सतलज निकलती है, चलिए, आगे बढ़ते हैं, ये तो हो गया सिंधु नदी, सिंधु नदी गिरती कहा है, तो अरब सागर में आपको ये याद होना चाहिए, और ये पाकिस्तान का है, पाकिस्तान में भी एक हैदराबाद है, आगे बढ़ते हैं, जम है लेह लद्दाख केंद्र केंद्र सासित प्रदिश बन गया तो यह लभक्रन की सीथ Ganz स्रीनगर राधदानी बन जाती है ऑर कैलीट जो संर्दी ना लाए जाए तो तनी वज़ाँ तो Wähकोई भी काम नहीं है हम पड़र तरफ जो भी अईमिनिस्टेटिवाइनट ऑफिसे हैं वह बर्प से घप परразуग है मनोज सी नहां आपको पता है कि यहां LG होते हैं लेफ्टिनेट गॉर्णर मुखनय दिस हैं पंकर मित्तल बूलर जील भारत की सबसे ताजय पानी की जील है जो की सबसे बड़ी जील है सिरी अगर ढल जील के किना रहा थिता है प्रमुक जील है डल जील जील है जील जील की जो मैं वीडियो दिखाता हूं मैप मैंने जो दिखाया है कौन-Kण से जील है उन उसे आप ध्यान रखिएगा ठीक है अगला है भारत की सॉरी ग्लोबल रिस्क रिपोर्ट 2021 किस ने जारी की है तो वर्ल्ड इकोनोमिक इंडियन को मिला है इसलिए ज़रूरी हो जाता है निखिल स्रिवास्तवा अगला कुछन भारत की सबसे बड़ी मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक पार्क की जिले में बनाई जाएगी इन्विच डिस्टिक इंडिया इस फिर्स्ट बिगेस्ट मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक पार्क विल डेवल अब तो ये जो है गुजरात के अहमादाबाद जिले में इसे डेवलप किया जाता है जब किया जाता है गुजरात के अहमादाबाद जिले में और ये प्रोग्राम चलना है इसे जल्दी डेवलप कर लिया जाएगा देश का सरुसरिस्ट पुलिस अकेडमी किसे घोसित किया गया है तो जो पुलिस अकेडमी जो ट्रेनिंग देती है उनके ऑफिसर्स को या जो सब इंस्पेक्टर होंगे उनके लिए सभी जगा इस्टैबिलीज भी और उपको पता है बिहार में कुछी समय पहले राजगीर मे में भी पुलिस अकेडमी ट्रेनिंग अकेडमी के विवत्त instruments की गई थी और उसका उद्गाटन किया गया था तो यह सरुस्रिष्ट पुलिस एकेडमी जो है यह बनाए गया राजस्थान पुलिस एकेडमी को ठीक है किसको बनाए गया राजस्थान दसवा कुश्चन है जनवरी 2021 में गुलमर्ग में आज दसवी राश्ट्रिय आई सौकी चांपियंसिप किसने जीता है तो यह जीता है ITBP ने मतलब इंडोर टिबर बॉर्डर पुलिस और यह एक पैरा मिलिटरी है है कि ठीक है पारा मिलिटरी है ITBP यह होम मिनिश्ट्री के अंतरकत है आपको पता है बीस एफ एसेस बी एसेस बी किस अपना को भी थी 1962 में बीस अपना होई तो 1965 में ITBP किस अपना को भी तो 1965 में इसी तरीके से सी आर पी एफ है सी आर पी एफ इसकी वाथ अपना होई थी 1949 में है ठीक है अब आपको कमेंट बॉक्स में यह बताना है कि नेशनल सिक्योरिटी गार्ड का अपने नाम सुना होगा एन एस जी और इसके अलावा होता है एस पी जी जो कि पी एम और राश्पती के सुरक्षा में आपको सिर्फ एनेजी के बारे में बताना है कि एनेजी की अस्थापना किस साल में की गई थी चलिए कुछ यूनिक कुशन आज आप लोग कमेंट करेंगे सन्यूक तुसायन अ अभ्यास कवच का आजन कहां किया गया अब देखिए सन्यूक तुसायन अभ्यास जो है इसमें डिफेंस के तीनों फोर्सेज एयर फोर्स इंडियन नेवी और आर्मी तीनों है जिसका आयोजन किया गया था कवच 21 का अंडमान निको बार में है असियान सेक्रेटरय्यत में बारत के नए राजूत के रुप में कॉन देख हुआ है न्यूअट सेक्रेटर इनरीं तो यह नीन खोबरा गडें ञारा जोलो यहां के अधियक्ष थे और ये ली श्वांग द्वांग कर से लूंग है रय कि अधियां का मैं जकारता इडोनेशिया के राजधानी थी पूर्व आप तो इंडोनेशिया की राजधानी बदल चुकी है तो यह आपको ध्यान लखना है थीह कब मनाआ जाता हैfahren च्रब ब्रोग दिवस यह कहां मनाएगया त्यूमा इसलता है कुछ कहे जो है जो कि वहां फोठ पुरहाना जो सबसे यहां कोन है विपलौव देव और यहां के गॉणर है रमेश बैस ठीक है रमेश बैस यहां के गॉणर है तो अब कोश्चन आपको कमेंट करके ये बताना है कि चीन ने अरुनाचर प्रदिश के किस नदी पर एक गाउं का निर्मान किया है इस का अंसर मैंने प्रिवेसली वी कमेंट जरूर करें और वीडियो को लाइक भी करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, थैंक यू सो मच.